कल पहली बार अध्यक जी एक शादी अटेंड करने के लिए गया मैं रामिला मैदान के महारेली के बाद बावाना के दरियापूर में वहाँ पर पिछले तीन चाह दिनों से लोग कोशिश तो कर रहे थे किस तरह का सरुकहित सकते हैं और किस तरह का गटिया कीश कर रहे लोग तीन-चाह दीन से कोशिश कर रहे थे कल दरियापूर में जब मैं शादी में गया मैं आपको समय भी बताऊंगा आज के तारीक में मुबाइल फोन हर आदमी की परचाई होती है आप कहां जा रहे हैं आपका लोकेशन भी ट्रेस हो सकता है कितना देर हैं आपके आसपास कौन लोग है सब कुछ ट्रेसिबल है कल दरियापूर में अध्यक जी कल दरियापूर में सवा नौ बज़े के आसपास जब मैं एक शादी अटेंट रने के लिए गया मुझे ऐसा पर्तीत होता है कि वो लोगों को पहले से जानकारी थी कि मैं वहाँ पर जाने वाला हूँ तीन चार लोग मुझे एक तरफ ले गए मुझे बैठाया और मुझे कहा कि देखो दिल्ली के अंदर अगर आप लोग नहीं मालोगे हम आपको बार बार फोन पर कोशिश कर रहे हैं मनाने की बताने की अगर आप नहीं मालोगे कुछ नहीं मिलेगा डिल्ली के अंदर में राष्ट पती साशन लगाने वाले हैं आप मान जाओ आप अपने साथ दस विधायकों को तोर करके ले आओ सबको 25-25 करोर रुपया देंगे और आपको मंत्री पर देंगे तो सरकार बीजेपी बनाएगी 25-25 करोर रुपया देंगे और मंत्री पर देंगे आपको दस विधायकों का टार्येट आप पुर्वांचल के लेता हो आपके संपर्ट में बहुत हैं पुराने साथी हो आप सबको जानते हो सबसे बाचीत करो हमारे बिहाब पे बाचीत करो हमको रिपोर्ट दो और हम सब लोगों से बाचीत करके बहुत सारे लोगों के ओलिडियम संपर्क में है और हम उनको 25-25 करोर रुपया भी देंगे और आपको मंत्री बनाएगे पुर्वांचल कोटा से बीजेपी की सरकार के अंदर दिल्ली में जब हमने उनसे कहा कि क्या बकवास कर रहे हो तुभे लगता है कि हम जैसे लोग तूटने वाले हैं उन्होंने बोला बेवकूफी मत करो अगर आप नहीं मालोगे दिल्ली में राष्टपती साशन लग जाएगा और राष्टपती साशन तब तक रहेगा जब तक हम भारतिये जनता पार्टी की सरकार बनाने के स्थिती में नहीं आ जाएगा इतनी शंद की बात अध्यक्षम है अगर ये बात को आपको जाज करा नहीं है तो कराईए कल रात को नो बज के ठारा मिनट पर मैज जिस जगह पर था वहाँ पर भारतिये जनता पार्टी के जो जो नेता थे हमारे साथ उपलव थे उनका भी मुबाइल का जो नेटवर्क है उनका जो लोकेशन है वो ट्रेस हो जाएगा आज सुबह जब कल रात को मेरी बाचीत उनसे हुई और मैंने जो कहना था कह दिया आज सुबह 9 बज के 14 मिनट पर इंटरनेट का नंबर है ये इंटरनेट कॉलिंग मैं वो नंबर आपको बताना चाहता हूं उससे कॉल आ रहा है ति कल रात को हमारे रात के बीच में जो बाचीत हुई है अगर इस बारे में आपने किसी से कुछ भी कहा तो आपके साथ ठीक नहीं होगा धंकी देने मुझे और नंबर है प्लस 923477355013 आई रिपीट प्लस 923477355013 ये नंबर है 9 बज के 14 मिनट पे फोन आया है उसके बाद 3-4 बार फोन हो रहा है 3-4 बार हो रहा है जख जी रात को वहाँ पे संपर्क किया जब उनको लगा की हो सकता है ये नौजवान जो है सो जाकर के सब को बता देगा आज सुबह से मुझे फोन कर रहे हैं इस इंटरनेट कॉलिंग से और मुझे कह रहे हैं बार बार कह रहे हैं कि अगर तुम लें अपना मूझ खोला तो तुम्हार साथ ठीक नहीं हो कार देगी हमाने नेता जी को इन्होंने जूटे मुगदमें अंदर कर दिया अब हम लोग को ड़ा रहे हैं हम लोग ड़ने वाल है हम लोग मर जाएंगे तड जाएंगे लेकिर अट्विन केज विवाल के साथ कर भी पिद्धार ही नीगे यह कहरें राजपती साशल लगा देगे यह दिल्ली की जनता है दो करोर लोग है इनोंने अपने नेता को चुना है अध्यजी हम सब काम करना चाहते हैं यह घटिया राजनीती एक शरचन रेड़ी का तो केस आप सब जेख रहे हैं कि ऑपरेशनल लोटस किस पैसे से हो रहा अध्यजी मैं सदल के माद्यम से कहना चाहता हूं एक एक साथियों कहना चाहता हूं पहली बार मुझे संपर्क किया गया है और मैं सबूत के साथ इस सदल में बोल ला हूं कि इसकी जाच होनी चाहिए इस नंबर की जाच होनी चाहिए जो बात मैं कह रहा हूं उसकी जाच ह पकड़े गए जिस तरीके से हम लोग जानते थे ये दोनों रंगा बिल्ला पूंजी पतियों के दलाव है पूंजी पतियों के इशारें पे सरकार चलाते हैं इलेक्टोरल बॉन्ड के माध्यम से देश के सामने की चोरी पकड़ी गई किस तरीके से सट्टा चलाने वाली कंपणी फ्यूचर गेमिंग से पैसा लेते हैं किस तरीके से बीफ कंपणी से पैसा लेते हैं किस तरीके से शरचन रेड़ी से शराब माफिया से पैसा लेकर करके उसको बेल पर छोड़ते हैं। किस तरीके से ये लोग काम करते हैं सारे देश के सामने हैं। आप साबीत करने के लिए कुछ नहीं बचाएं। जहां जहां मेले तोरा जाता है जिजी स्टेट में तोरा जाता है जहां भी सरकार तोड़ी जाती है एक ही पार्थी है जहां भी दंगे करा जाते हैं एक ही पार्थी है इसमें किसी को कुछ कहने की जरुवत नहीं है अध्यक्ष मौद है अर्विन केजरीवाल जी के साथ हम ल लोगों को उंगली पकर के चलना सिखाया है अर्विंद केज रिवाल जी ने मरते दम तक मर जाएंगे लेकिन कभी भी अर्विंद केज रिवाल जी के साथ गद्दारी ने करेंगे दिखने का काम ने करेंगे